हाँ जी मेरे प्यारे भाइयों बहनों, कैसे हो आप सभी लोग? सब बढ़िया। कल रात को साढ़े ग्यारह बजे आपने देख लिया होगा कि फेडरल रिजर्व ने अपना जो इंटरेस्ट रेट का अनाउंसमेंट है वो बता दिया है, यानी कि फेडरल रिजर्व जो है वो अब 25 bps से इंटरेस्ट रेट हाइक करने जा रहा है। और मार्केट भी यही एक्सपेक्ट करके चल रहा था कि 25 bps से इंटरेस्ट रेट हाइक हो सकती है। मैंने एक पोल भी डाला था जिसको 5000 लोगों ने देखा और 2.7 के लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट भी करा। तो उनमें से 18% लोगों का जो मानना था ना कि एक छोटा पंप एंड डंप हो सकता है, वही चीज़ हमें अभी देखने को मिल रही है कि btc में कोई बड़ा मूवमेंट अभी तक नहीं आया। अब ये तो पास्ट की बात हो गई, अब आप क्या सुनने आए हो वही इस वीडियो में थोड़ा सा हम देखते हैं कि क्या यहाँ पर bitcoin हमें अभी भी बुलिश देखने को मिल रहा है। तो जी भैया हाँ, मुझे तो यही लग रहा है कि bitcoin यहाँ पर पॉजिटिव ही है। और जिस हेड एंड शोल्डर पैटर्न की हम बात कर रहे थे ना, अगर इसको प्ले आउट होना होता ना तो इसकी नेकलाइन का कल हमें ब्रेकडाउन देखने को ईजिली मिल जाता, ठीक है। और इसके बावजूद भी इसी ट्रेंड लाइन से इसका यहाँ पर एक बार बाउंस बैक हमें देखने को मिल गया है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि जल्दी आपको bitcoin कुछ ही समय के अंदर 30,000 के एरिया के आसपास भी देखने को मिल सकता है, अगर 29,900 के लेवल का इस तरीके से कंफर्मेशन के साथ ब्रेकआउट हो जाता है। और फिर नेक्स्ट टारगेट आप मान के चलना 32,000 के आसपास बनेगा, क्योंकि यहाँ पर एक ब्रॉडनिंग वेज भी बनता हुआ दिख रहा है। अब देखो ये बात 25 बेसिस पॉइंटों से इंटरेस्ट रेट का अनाउंसमेंट हो सकता है, ये तो एक बात है। पोवेल साहब ने भी कुछ ऐसे स्टेटमेंट नहीं दिए जिसकी वजह से कोई मार्केट पर बड़ा इंपैक्ट पड़ता। सिर्फ उन्होंने ये कहा कि भैया no decision yet on federal rate hike pause bitcoin drops. थोड़ा सा इसकी वजह से आपने देखा होगा कि bitcoin क्षणिक रूप से गिरा भी था, लेकिन उसके बाद में फिर से बाउंस बैक हमें देखने को मिल गया। बेसिकली उन्होंने ये कहा कि हम आगे भी इंटरेस्ट रेट बढ़ाते जाएंगे, अभी रोकने का कोई प्लान नहीं है, कोई मंशा नहीं है। साथ ही इन्होंने ये भी कहा कि मीटिंग बाई मीटिंग हम इसके ऊपर थोड़ा सा और सोचेंगे कि भैया क्या आगे की रणनीति वगैरह हो सकती है। तो कुल मिला के बात ये कि इनके स्टेटमेंट भी कुछ ऐसे नहीं निकल के आए जिससे कि हम मार्केट को ऊपर नीचे देखें। तो इन्होंने ना तो कुछ पॉजिटिव कहा ना ही कुछ नेगेटिव कहा, जो मार्केट को पहले से पता था बस उन्होंने वही कहा, ठीक है। तो इसकी वजह से भी btc पर कोई बड़ा असर हमें देखने को नहीं मिला है। अब यहाँ पर एक और चीज़ आपको बताऊं जो कि थोड़ा और मार्केट को बुलिश कर सकती है, बैंकिंग क्राइसिस अभी खत्म नहीं हुआ है। इसका एक और ताज़ा उदाहरण ये है पैसिफिक वेस्टर्न बैंक, भैया इसके शेयर्स में 50% से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल गई है। और ये एक और बैंक आ गया है जिसके शेयर्स में 50% से ज़्यादा की गिरावट आई है। अब इसके पीछे का जो रीज़न बताया जा रहा है वो है स्ट्रेटेजिक ऑप्शन, यानी कि इसमें ये बताया जा रहा है कि जो बैंक है वो अभी यहाँ पर आप देख भी सकते हो, the regional bank is assessing option including a possible sale and bringing in advisors to evaluate longer term plan for the business. यानी कि भैया कि कुछ एडवाइजर्स वगैरह को भी ला रहे हैं, पॉसिबल सेल के बारे में भी विचार कर रहे हैं। तो इसकी वजह से शेयर होल्डर में थोड़ा सा एक डर का माहौल बना और इसके शेयर्स में हमें 50% तक की गिरावट देखने को मिल गई। और अगर बैंक फेल हो रहे हैं तो भैया कहीं ना कहीं मार्केट में पैसा आ सकता है, तो इसलिए ये पॉजिटिव बात रही, ठीक है। हालांकि बैंक क्रैश होने से ही crypto पॉजिटिव होगा, सीजे ने भी इसके बारे में बात कह दी है कि भैया ऐसा नहीं है, बैंक और Crypto को एक साथ चलना होगा, यही मार्केट के लिए भी सही होगा, ठीक है। तो एक अपडेट तो ये हो गई। अगली अपडेट देखो, इस समय बहुत सारे स्कैम कॉइन्स इलोन मस्क के नाम से बन रहे हैं, like Elon Musk AI token, और इनका जो ट्रू जीपीटी का अनाउंसमेंट था ना कि भैया ये भी चैट जीपीटी का राइवल लाने वाले ट्रूथ जीपीटी, तो इसके नाम से भी कॉइन बन गया ट्रूथ जीपीटी कॉइन। तो ये जो Elon Musk AI token, truth GPT coin जो है, इसके पीछे के जो भी फ्रॉडस्टर है या फिर इनके जो प्रमोटर्स है उनके ऊपर जो स्टेट रेगुलेटर्स है वो अभी सख्ती करने जा रही है, इनके ऊपर एक्शन लेने का पूरा वो प्लान बना चुकी है। तो कहीं ना कहीं आप भी इस चीज़ से थोड़ा सा संभल के रखिए कि अगर आपको इस तरीके से अजीबोगरीब नाम वाले या फिर किसी बड़ी ब्रांड, किसी बड़ी शख्सियत या फिर बड़े इन्फ्लुएंसर के नाम से कोई टोकन वगैरह देखने को मिले तो थोड़ा सा उसमें आपको सतर्क हो जाना चाहिए। तो जो स्टेट रेगुलेटर्स है यूएस के, वो इलॉन मस्क एआई टोकन और ट्रूथ जीपीटी कॉइन के जो प्रमोटर्स है उनके ऊपर एक्शन लेने जा रहे हैं। अगली अपडेट की बात करें तो यहाँ पर भूटान, मैंने आपको बताया था ना कि भूटान ने यह कंफर्म कर दिया है कि वो जब bitcoin की प्राइस पाँच हज़ार डॉलर चल रही थी तब से ही वो सीक्रेटली माइनिंग कर रहे हैं bitcoin की। अब यहाँ पर अपडेट आई है कि भूटान की जो सरकार है या फिर इनकी जो इन्वेस्टमेंट आर्म है वो 500 मिलियन डॉलर जो है वो Crypto माइनिंग के अंदर डालेगी। Crypto माइनिंग फंड इन्होंने बनाया है। तो ये कहीं ना कहीं एडॉप्शन के लिहाज से बहुत पॉजिटिव बात है कि भूटान ज़्यादा बड़ा देश नहीं है, छोटी सी कंट्री है, आप, आप जानते होंगे हमारी पड़ोसी कंट्री है। ये इस तरीके से इन्वेस्टमेंट प्लान कर रही है, इस तरीके से माइनिंग को बढ़ावा दे रही है, जो कि बड़ी कंट्रियों को भी सोचने पर मजबूर करेगी कि हाँ इतना इन्वेस्टमेंट ये Crypto माइनिंग के अंदर क्यों डाल रहे हैं। तो ये एक अपडेट हो गई। अगली अपडेट की बात करें, नाइजीरियन गवर्नमेंट जो है वो भी ब्लॉकचेन यूज को अप्रूव कर चुकी है। यहां पर आप देख सकते हो Nigerian government formally approve blockchain use. यहां पर आप देख सकते हो the Nigerian federal executive council has approve the national policy on blockchain drafted by the federal ministry of communication and digital economy. तो भैया नाइजीरिया जो है कहीं ना कहीं ब्लॉकचेन यूज को, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को एडॉप्ट करने के लिए अच्छे कदम उठा रहा है। तो ये एक अपडेट हो गई। अगली अपडेट की बात करें, पॉलीगॉन में आपको पाँच परसेंट के आसपास का पंप देखने को मिल रहा होगा। इसके पीछे का क्या कारण है? इसके पीछे का ये कारण है कि रिसेंटली इन्होंने तीन तारीख को एक अनाउंसमेंट करा है कि भैया ये डेवलपर्स के लिए थोड़े से और अच्छे फीचर्स ला रहे हैं, डेवलपिंग अच्छी तरीके से हो सके। यहाँ पर आप देख सकते हो three exciting updates were made to Polygon ID identity infrastructure tool for make it easier for developer to integrate decentralized identity into dApps। तो पॉलीगॉन ने तीन बड़े अपडेट्स दिए हैं जिसकी वजह से जो डेवलपर्स है वो इजीली इंटीग्रेट कर पाएंगे डिसेंट्रलाइज आइडेंटिटी को इनटू डीएप्स। तो इसकी वजह से इस अनाउंसमेंट के बाद में पॉलीगॉन में भी पाँच परसेंट के आसपास का हमें पंप देखने को मिला, क्योंकि इन्होंने डेवलपिंग टूल लाइव कर दिया है। तो पॉजिटिव बात है पॉलीगॉन के होल्डर्स के लिए। अगली अपडेट ये शिबा से जुड़ी हुई है।
शिबा की एक बड़ी वेल ने 33.4 बिलियन Shiba Inu tokens को ग्रैब कर लिया है 30 मिनट के अंदर, जैसे इसकी प्राइस में डिप देखने को मिला। तो देखो वेल्स जो है ना अभी भी Shiba Inu के ऊपर अपनी नज़र बना के रखी है और इसी की वजह से आप देख सकते हो कि पिछले 24 घंटों में भी बहुत सारी बिलियंस ऑफ Shiba Inu की बाइंग हुई है। तो ऐसा नहीं है कि Shiba Inu बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है या फिर कोई ज़्यादा इसमें मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा, लेकिन हाँ इस तरीके से सिर्फ वेल्स की बाइंग से ही इतना असर देखने को नहीं मिलेगा। और 34 बिलियन Shiba Inu कोई बहुत बड़ी रकम नहीं होती, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखो Shiba Inu भी अभी वेट ही कर रहा है कि भैया हाँ कब मार्केट का मौसम थोड़ा सा सही हो और इसके अंदर भी नए लोगों का पैसा एंटर हो, क्योंकि देखो जब तक नए लोग मार्केट में एंटर नहीं होंगे ना, नया पैसा नहीं आएगा और इसकी वजह से जो छोटे कॉइन्स है उनमें आपको इतनी बड़ी रैलियां नहीं देखने को मिलेगी जैसा आपको 21 में देखने को मिली थी, क्योंकि 21 में काफ़ी लोग नए एंटर हुए थे मार्केट में। तो इस वजह से क्या है कि मार्केट में जैसे ही नए लोगों की एंट्री होगी डेफिनेटली आपको इन सभी कॉइन्स में पैसा आता हुआ दिखेगा और इनकी प्राइसेस आपको ऑटोमेटिकली बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। तो बस आज की वीडियो में इतनी अपडेट्स थी। I hope ये सारी अपडेट्स आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है। टेलीग्राम को अभी तक ज्वाइन नहीं करा है तो भैया टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना। मार्केट से आने वाली सभी इंपॉर्टेंट अपडेट सबसे पहले मैं टेलीग्राम पर शेयर करता हूं, तो इसको भी मस्ट ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है। चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।